वेलकम टू माई चैनल दीजिटल स्टड़ी के दर मैं संदीब कुमार और आपके सामने आज लेकर क्या हैं डेटा कॉम्णिकेशन नेटवर्किंग के लेक्शर नूमबर टू यहीं पार्ट टू चली आज हुम दोग देखेंगे कि नेटवर्क क्या होता है लास्ट के क्लास में हम दोगे देख लिया था डेटा कॉम्णिकेशन क्या होता है उसके करेक्टिस्टिक्स क्या होता है उसके कंपोनेंट्स क्या होता है वह हमने देखा इस क्लास में लोग देखेंगे नेटवर्क क्या होता है और नेटवर्क सबस यह लिंक अलब कहने कामतलब दो या डो से ज्यादा डिवाइसे इसे को किसी भी तरीके सब करना ही हमारा क्या आसा हना। नेट्वरक भू कुछ बनता है। करने पर जो alnya कि को पी आच यह बाइन अधर का को बोग होard लोग करना ओप तो भी छोटा से स्मॉल नेट्वर्क जनरेट किया यह चीज समझी अच्छे से चलिए और जब नेट्वर्क स्टैब्लिस हो जाता तो हम लोग डेटा का ट्रांस्मिशन असानी से कर पाते हैं कि निट्वर्क का डेपनेशन देखां। बहुत ही एजी है कुछ नहीं दो या दो से यादा डिवाइस को अपस में करना लाया नेटवर काक्क लाया अब आते हैं वेड़ अख कॉम्मनिकेशंश उन दे बाइसी सब honors कॉमनिकेशन करते हैं अलग सब्सक्onious को डायरीक्षन के बेसिस पर आंगर करतें कॉम्निकेशन तो उसे बाटा गया दो भाग owe में किसी बुक मेंbak देते हैं पहला संपुलेक्ष बोता हूं कि दो ही पाथ है एक स्फिंपलेट्स और ल crazy इसको भी सब्सक्ता नो प्रब्लम अगर ये इसको डितम घ्या है तो मतलबDa hijos कि यह सिर्फ भेजी सकता है यह कभी प्राप्त नहीं कर सकता मतलब इस तरह के प्रविर्ती को यानि जो प्राप्त करेगा मतलब सिर्फ एक ही डारेक्शन में डेटा का फ्लो होगा अगर एक ही डारेक्शन में डेटा का फ्लो होगा मतलब एक डारेक्शन मतलब बोल सकते इसको और करके यूनी डायकर्शनल और यूनि डैरेक्शनल में बोला जा सकता है, सिंपले समदल इन दैरेक्शनल एक ही डैरेक्शन में डीटा का फ्लोव होगा, उसमें जो भी सेंडर रहेगा वो सेंडर ही जिंद्रीवर रहेगा वो कभी रिसीवर बन नहीं सकता है, जैसे एक जाम्पल का तौर पर इसके एक्जाम्पल अगर बात की जा तो एक्जाम्पल हम लोग क्या लेंगे, चलिके, स्वीरेज करता हूं, मैं ध्यामदा, एक्जाम्पल के तौर पर इसके अगर बोला जा तो keyboard, keyboard, फिर क्या एक बोल सकते हैं, mouse, monitor, यह सभी के सभी क्या है, परींटर उनिए कीबोर से हम कीबोर प्रेस करते है य performances जोबी है उसे computer में लेके जाता एक कंप्यूटर से कीबोड के पास कुछ कभी नहीं आता है तिक है जिनरली जो हम लोग कीबोड यूस करते हैं मतलब वह यूदिरेक्शन भी इसी पर पर मॉनिटर भी उसी पर विल्थी पर है कि मॉनिटर के सिर्फ क्या होता चीपी उसे आता है तो सेंट करने वाला हो गया और हमारा मॉनिटर हो गया तब किसी के दिमाग मैरा सर टच वाला मॉनिटर भाई वह अलग चीजे वह स्पेसल केस है लेकिन यह जो देख रहे हैं आप मॉनिटर वह मॉनिटर जेनरली जो हम लोग उस्ट करते हैं उसकी बात बोले है जो टच नहीं हो टॉच स्क्रिन ना हो ठी कि अटकीक यह थे भाई पले क्या जाता हैं वह टूपलेक्सल का से हमारा हो टोग डेक्स को दोग हम पाता गया एक हाघ रृक्स और दूसरा full duplex half duplex और full duplex को आँ लोग थोड़ा देखेंगे कि half duplex होता क्या है half duplex यसे मालने जाए चलि फिर से एक बार डाग्राम में आता हम मैं यह होगा एक और यह होगा दूसरा डिवाइस अगर यह भेज रहा है चलो ठीक है भेजेगा लेकिन यह भिजेणर कोराई यह क्या लाइ EVER सेट लोगा थे एक रहे और अफ्क यह भी तो कभी विज सकता है तो जब हैस सिच्वशनिल आये जबayan哥 यह यह को भी जह रहा है वी एका लेकिन मोस्त इंपोर्ड़ेंट पॉइंत किata सकते हैं दोनों एक समय में भेज नहीं सकते हैं और एक्जामपल के तौर पर पुरा आपने बॉर्टर मुवी देखा हो गए या बहुत सारे ऐसे डिवाइस देखा वाकी टाकी का नाम सुना होगा है जो बड़े-बड़े मॉल वगरा में भी उसके जाता है जिसमें क्या होता एक समय में लेकिन दूसरे समय में रशीवर भी सेंटर बन सकता है और सेंटर भी बन सकता है इसके अग्जामपल हम लोग देखते हैं इसके इंडनि लग बोलते हैं वाकी यह किवाप्ट कर जुछ Dw बोलते हैं यह चाहिआ सी बीरेडियो थे इसके इटीजन वेंड लोग यूज करते हैं वारिन वह वाला। वह सीवी रेडियो बना आता है तो वो चीजे हाफ ड़ुपलेक्स में आपका वाकी-टकी और सीविरीडियो में आपका हो इसे में टाइब लेकिन लेकिन अल्यसीim 1 मत फुल्डफ फुल्टु यह सकते हैं वैसा को हम लोग बोलते हैं कि फूल डुपलेक्स मतलब इसके एक्जामपल आज के समय में जतना मोवाई मोवाईल संभाते करते हैं और क्या हो सकता है और और भी क्या हो सकता है सोच एदम आसांस टेकनिक है यह कुछ नहीं कि बहुत ज्यादा टफ है तहकर है, mobile हो गया। जो खासतों पर हम लोग बात करते हैं Сट्लाइट हो गया ये जो चीजे हैं, ये सारी में सारी, full duplex के अंदर आती है क्यों? क्योंकि हम लोग भी भैश सकते हैं, अब phone से व के हम लोग बाते करते हैं तो हम लोग बोलते हैं तो अगला के उस दिरुशन है बोल सकता है, वीडियो कॉलिंग हो गया, तो यह सभी क्या है, हम लोग जब बोलते हैं, तो उसके पास तो जाहींगा डेटा, साथ ही साथ जब वो बोल रहा है, वो भी आ रहा है, एन एक समय में कभी कबाद हम भी बेच समय में, तो जो जब सेम टाइम में दोनों डेटा इんな एक दूसरी को ट्रांस्मित कर सकता है, कि बहुते हम हैं क्या, फुल डूपलेक्स है, क्या बोलेग तो, आज ज्यादा तर ऊपयों कंभी किया जाता है वो फुल डूप्लेक्स लेकिन सब सारे का यूज़े अपने अपने जगह पर सब अच्छे हैं और सही भी है तो चलिए यह तो हमारा रहा डिरेक्शन के बेसिस पर अगर हम चाहें किसी और की बेसिस पर लूपर कॉमनिकेशन को डिवाइट करने के लिए तो हम लोग देखें और दूसरे तरीका सब्सक्राइब आप्या नंबब ओस ओ सब्सक्राइब आउप से अधिस करते हैं एक समय में कितना बीट को भेज सकते हैं उसके अनुसार भी बाटा गया है उसके अनुसार बाटा गया है दो भागों में कितने भागों बाटा गया है? दो भागों बाटा गया है चलिए वो दो भाग कौन कौन से? चलिए हम लोग देखते हैं सबसे पहले बाग को जो हम लोग बोलते हैं, वा है, Serial. könnten और दूसरे, को बोलते हैं हम लोग, Parallel. Parallel. यायनि, बोल सकते हैं, Serial Communication और Parallel Communication, यह क्या होता है, Serial Communication और Parallel Communication? अभी मैंने बता है, डेटा का एक्स्चेजरेशन ही, से सब्सक्राइब करते हैं अब जब देटा को मालिया जाए कि हमको एक समेंटर कि यहां पर बनाता हूं यह हमारा एक कंप्यूटर जिसको हमने बोल दिया सेंडर ठीक है यह भेजेगा और यह हमारा कंप्यूटर है भी जिसे प्राप्त करना अब देखें अब यह एक वायर से जुड़ा हुआ हो और डेटा जो फ्लो करता हो सीरियल मैनर में करता हो किस तरीके से करता हो तो डेटा है ना इस तरह से क्रमवग तरीके से एक बाइक लाइन से आजा एक बार लाइन से आजा और एक बार में एक एक करका करके सकते ओद लेकिन ऐसा भी तो होगा कि हम लोग एक ही समय में डेटा धेर सारा भेज सकते हैं मतलब कर सकते हैं कि पैरलल कॉम्मुनिकेशन वो दूसरा जो टेक्निक है परक्षिंग क्या होता है परल्ल कॉम्मुनिकेशन में चली देखिए हम अपर यह होगी हमारा यह हमारा हो गया बी चली अने बी को मालोड़े प्यूम अरब चौना श्यां ब्यूमारीट डाना आँा कि end number of connection A white मतला आट वाइर होंगे सुछ लीजिये तो तीके मतलब Sami ऐक कि कि हर से मतलब से 1 जो जाएंगे तो मतलब क्या एक ही बार में डीटा चला जाएगा क्योंकि शारे वाइर से टेंगी सरा तो हम कह सकते हैं प्राइब और जाने चाले की डिश्यल प्रस्परियाल करेंगे के पीछे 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 करेंगे देटा करने लिए आठ बीट तो इस तरह से जल्दी त्रास्विशन कर पाएं कि आठ लएक से करेंगा कम समयंगा चली सब्सक्राइब तो दुनों के फुरा सा अंतर को देखते हैं डोनों की प्रसा अंतर देखते हैं सिलेट परदल की पीश ऊंद्ध सिरेज कर देता है तोगा सिरियल और योगे परल्ल कॉम्मुनिकेशन चलिए सिरियल कॉम्मुनिकेशन की बात करें तो सिरियल कॉमुनिकेशन बेसिकली बेसिकली वन लाइन का प्यों किया आता है किया पीवए का था है? इन लाइना या ट्रांस्मिल्ट करने के लिए मतलब कहा सकते हैं कि सपीड क्या होगा? सपीड है इस सियल कम्म्मिनिकेशन का slower होगा लेकिन वहीं हाँ पर क्या होगा स्पीड क्या हो जाएगा फास्टर हो जाएगा क्यों कि यह तेजी से कर पार है क्यों तेजी से कर पार है क्योंकि इसके पास N-Lines है इसी कारण वाइज अब देखिए अब थोड़ी से कुछ बाते करता है इसको लगा जा सकता है अब लेकिन इसमें नंबर वाइर्स जाता होने कि वह वह प्रॉप्लेक्स हो जाएगा ना तो हम बोल सकते हैं डिक्रिकल टू यानि कॉंप्लेक्स कॉंप्लेक्स तुइंस्टॉप कॉंप्लेक्स तुम इंस्टॉल कहा जा सकता है चले ठीक है निक्स करते हैं अब आते हैं पर जब हमें एक लाइन है तो कॉस्ट भी कम लगा यानि लो कोस्ट लो कोस्ट कर सकते हैं और अगर यहां पर बात करें कि इसमें एक लाइन है तो कॉस्ट क्या लगा तो यहां पर जब N-lines है तो cost क्या लगेगा? cost high लगेगा next यह तो चीज़े समझ में आए कि क्यों low लगेगा cost क्यों high लगेगा तो कि इसमें एक लाइन है इसलिए लगेगा इसमें N-lines है इसलिए high लगेगा next आते हैं कि तो cost की रही बात अब अगर हम बात करें कि long distance transmission के लिए तो अगर बात करें कि बहुत ज़्यादा दूर तक transmission करना है तो बताई बहुत ज़्यादा दूर तक parallel N-bits N-wires को लेके जा पाना संबब है थोड़ा problem आ जाएगी कि बहुत साले बात करें किसी भी एक वायर का टुपना से हमारा data corrupt कर सकता है इसलिए parallel communication long distance के लिए नहीं है मतलब का सकते हैं long distance long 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 distance transmission सही नहीं है parallel के लिए लेकिन यह क्या है long long distance transmission के लिए इसके याद रहता है long distance transmission के लिए यूज केया था कौन सा serial communication तो यह हमने difference भी देखा और भी differences है तभी और मौका मिलेगा तो हम लोग देखेंगे अब यह से भी हम लोग fundamental के अंदरकत data communication networking पढ़ रहे हैं यह lecture number two था चलिए तो आप लोगों ने यह देखा और मैं उम्मीद करता हूँ आप लोगों को यह lecture बहुत पसंद आया होगा और मैं यह भी कहूंगा कि अगर किसी भी तरह अगले क्लास हम लोगों को सब्सक्राइब करें और दूसरों तक भी पहुंचाने की कोशिश करें आज का क्लास यह समापत होता है अगले क्लास हम लोग और भी इंटरस्टिंग टॉपिक को लेके चलेंगे धर्मेबाद